मेरे प्यारे देश्वास्यों, नमस्कार, आज हम एक बार फिर मन की बात के लिए एक साथ जुड रहे हैं। दो दिन बार दिसंबर का महिना भी शुरू हो रहा है। और दिसंबर आते ही साइकलोजी के लिए हम ऐसा ही लगता है कि चलिए बैस साल पुरा हो गया, ये साल का आखरी महिना है और नए साल के लिए ताने बाने बुनना शुरू कर देते हैं। युद्यका स्वर्णिम जेनती वर्ष भी देश मना रहा है। मैं सभी अवसरों पर देश के सुरक्षा बलो का स्मरन करता हूं, हमारे वीरों का स्मरन करता हूं और विशे सुप से ऐसे वीरों को जन्म देने वाली वीर माताओं का स्मरन करता हूं। मुझे अपने परिवार का एक हिस्सा मानते हुए अपने जीवन के सुखदूग भी साजा किये हैं इसमें बहुत सारे नवजवान भी हैं चात्र चात्राएं हैं मुझे वाकई भहुत अच्छा लगता है कि मन की बात का हमारा एक परिवार निरंतर बड़ातव हो ही रहा है मन से भी जूड रहा है और मक्सद से भी जूड रहा है और हमारे गहरे होते रिस्ते हमारे भीतर निरंतर सकारात्मक्ता का एक प्रभा प्रभाहित कर रहे हैं मेरे प्यारे देश्वासियों मुझे सीतापूर के ओजस्वी ने लिखा है कि अमरित महोत्सव से जूड़ी चर्चा है उन्हें खूब पसंदा रही है वो अपने दोस्तों के साथ मन की बात सुनते हैं और स्वाधिन्ता संगराम के बारे में काफी कुछ जानने का सीखने का लगातार प्यास कर रहे हैं साथियों अमरित महोत्सव सीखने के साथ ही हमें देश के लिए कुछ करने के भी प्रेड़ा देता है और अब तो देश भर में आम लोग हो या सरकारे हैं पंचायत से लेकर के पार्लामेंट तक अमरित महोत्सव की गुंज है और लगातार इस महोत्सव से जुड़े कारकमों का सिलसिला चल रहा है ऐसा ही एक रोचक प्रोग्रेम पिछले दिन दिल्ली में हुआ आजादी की कहानी बच्चों की जुबानी कारकम में बच्चों ने स्वाधिनता संग्राम से जुड़ी गाथाओं को पूरे मनोभाव से प्रस्थुत किया खास बात ये भी रही कि इसमें भारक के साथ ही नेपाल, मौरिशस, तंजानिया, न्यूजिलेंड और फिजी के स्टूरेंट्स में शामिल हुए हमारे देश का महारतन ओएंजिसी O-N-G-C भी कुछ अलग तरीके से मौत मोसमा रहा है O-N-G-C इन दिनों वैल फिल्ट्स में अपने स्टूरेंट्स के लिए स्टरी तूर का आयोजन कर रहा है इन तूर्स में युवाओं को O-N-G-C के वैल फिल्ट आपरिशन्स की जानकारी दी जा रही है उद्देश ये कि हमारे उभरते इंजिनियर राष्ट निर्मान के प्रयासों में पुरे जोस और जुनून के साथ हाथ बटा सके साथियों आज हादी में अपने जन जातिये समुधाय के योगदान को देखते हुए देश ने जन जातिये गवरोव सब्तावी मनाया है देश के अलग-अलग हिस्सों में इससे जुड़े कारकम भी हुए अंडबार, निकोबार, द्विप समु में जारवा और ओंगे ऐसे जन जातिये समुधाय के लोगों ने अपनी संस्कृति का जीवन प्रदर्शन किया एक कमाल का काम हिमाजल प्रदेश में उना के मिनियेचर राइटर रामकुमार जोषी जी रही हैं बनाए हैं हिंदी में लिखे राम शब्दपर उन्हों ने स्कैट तैयार किये जिसमें संख्षेप में दोनों मापुरोषों की जीविनी को भी उकेरा गया है मद्य प्रदेश के कटनी से भी कुछ साथियों ने एक यादगार दास्तान गोई कारकम की जानकारी दिये इसमें रानी दुर्गावती के अदम्य साहस और बरिधान की यादे ताजा की गई हैं ऐसा ही एक कारकम काशि में हुआ गोश्वामी तुलसिदास, संत कबीर, संत रहिदास, भारतेंदु हरिचंद्र, मुन्सि प्रेमचन और जैसंकर प्रसाथ जैसे महान विभूतियों के सम्मान में तीन दिनों के महोत्सों का आयोजन किया गया अलग-लग कालखन में इन सभी की देश की जन जागरूत में बहुत बड़ी भूमिका रही है आपको ध्यान होगा मन की बात के पिछले एपिसोर्स के दोरान मैंने तीन प्रतियों गीताओं का उलेक किया था कॉम्पुटिशन की बात कही थी एक देश भक्ति के गीत लिखना देश भक्ति से जुड़ी आज़ादी के अंदोलन से जुड़ी गटनाओं की रंगोली बनाना और हमारे बच्चों के मन में भव्य भारत के सपने जगाने वाली लोरी लिखी जाए मुझे आशा है कि इन पती योगीताओं के लिए भी आप जुरूर एंट्री भी भेज चुके होंगे योजना भी बना चुके होंगे और अपने साथियों से चर्चा भी कर चुके होंगे मुझे आशा है बढ़ चड़ करके हिंदुस्तान के हर कोने में इस कारकम को आप जुरूर आगे बढ़ाएंगे मेरे पैरे देश्वासियों इस चर्चा से अब मैं आपको सीधे वरंदावन लेकर चलता हूँ वरंदावन के बारे में कहा जाता है कि ये भगवान के प्रेम का प्रत्यक्ष स्वरूप है हमारे संतों ने भी कहा है यह आसा धरी चित में कहत जथा मतिमोर वरंदावन सुख रंग कव काहून पायो और यानि वरंदावन के महिमा हम सब अपने अपने सामर्थ के हिसाब से कहते जरूर है लेकिन वरंदावन का जो सूख है यहां का जो रस है उसका अंत कोई नहीं पा सकता वो तो असीम है तभी तो वरंदावन दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करता रहा है इसकी छाप आपको दुनिया के कोने कोने में मिल जाएगी पस्चीमी अस्ट्रेलिया में एक शहर है पर्थ क्रिकेट प्रेमी लोग इस जगह से भली भाती परिचीत होंगे क्योंकि पर्थ में अक्सर क्रिकेट मैच होते रहते हैं पर्थ में एक सेक्रेड इंडिया गैलरी इस नाम से एक आर्ट गैलरी भी है यह गैलरी स्वान बेली के एक खुब सुरत ख्षेतर में बनाई गई है और यह आस्ट्रेलिया की एक निवासी जगत तारेणी दासी जी के प्रयासों का नतीजा है जगत तारेणी जी बैसे तो है आस्ट्रेलिया की जन्म भी वहीं हुआ, लालन पालल भी वहीं हुआ, लेकिन 13 साल से भी अधिक समय वरंदामन में आकर के उन्होंने बिताया उनका कहना है कि फिर आस्ट्रेलिया लोड तो गई, अपने देश वापिस तो गई, लेकिन वो कभी भी वरंदामन को भूल नहीं पाई इसलिए उन्होंने वरंदामन और उसका अध्यत्रविक भाव से जूढने के लिए अस्ट्रेलिया में भी वरंदामन खड़ा कर दिया अपनी कला को ही एक माध्यम बना करके एक अध्रुत वरंदामन उन्होंने बना लिया यहां आने वाले लोगों को कई तरह की कलाकृतियों को देखने का आउसर मिलता है उन्हें भारत के सरवाधिक प्रसिद्ध तिर्थस्तलों, वरंदावन, नवादवीब और जगनातपुरी की परंपरा और सहस्कृति की जलग देखने को मिलती है यहां पर भगवान कृष्ण के जीवन से जूड़ी कई कलाकृतिया भी प्रतसित की गई है एक कलाकृति ऐसी भी है जिसमें भगवान कृष्ण ने गोवर्धन परवत को अपनी छोटी उंगली पर उठा रखा है जिसके नीचे वरंदावन के लोग आहिस्ता ही लिए हुए है जगत्तारेणी जी का यहाद भूत प्रयास वाकई हमें कृष्ण भगति की शक्ति का धर्शन कराता है मैं उन्हें इस प्रयास के लिए बहुत बहुत शुपामनाय देता हूँ मेरे पहरे देश्वासियों अभी मैं आस्ट्रेलिया के पर्थ में बने ब्रंदावन के विशे में बात कर रहा था ये भी एक दिल्चस्प इतिहास है कि आस्ट्रेलिया का एक रिस्ता हमारे बुंदेल खंड के जांसी से भी है दरसल जांसी की रानी लक्ष्मिबाई जब इस्ट इंडिया कमपनी के खिलाब कानूनी लड़ाई लड़ रही थी तो उनके वकील थे जॉन लैंग जॉन लैंग मूल रूप से आस्ट्रेलिया के ही रहने वाले थे भारत में रहकर उन्होंने रानी लक्ष्मी भाई का मुकदमा लड़ा था हमारे स्वतंतरता संग्राम में जांसी और बुंदेलखन का कितना बड़ा योगदान है यह हम सब जानते हैं यहां रानी लक्ष्मी भाई और जल्रकारी भाई जैसी विरांगनाय भी हुई और मेजर ध्यानचन जैसे खेल रत्न भी इस ख्षेत्र ने देश को दिये है साथ क्यों वीर्ता केवल युद्ध के मैदान में ही दिखाई जाए ऐसा जरूर है नहीं होता वीर्ता जब एक व्रत बन जाती है और उसका विस्तार होता है तो हर ख्षेत्र में अनेकों कार्य सिद्ध होने लगते हैं मुझे ऐसी ही वीर्ता के बारे में स्रीमती जोथना ने चिठी लिख कर बताया है जालोन में एक पारंपारिक नदी थी नून नदी नून यहां के किसानों के लिए पानी का प्रमुक स्रोध हुआ करती थी लेकिन धीरे धीरे नून नदी लुपत होने की कगार पर पहुँच गई जो थोड़ा बहुत अस्तित्व इस नदी का बचा था उसमें वो नाले में तबदील हो रही थी इसे किसानों के लिए सिंचाय का भी संकर खड़ा हो गया था जालों के लोगों ने इस थित्व को बदलने का बेड़ा उठाया इसी साल मार्च में इसके लिए एक कमिटी बनाई गई हजारों ग्रामिन और स्थानिय लोग स्वता स्पूर्थ इस अभ्यान से जुड़े यहां के पंचायतों ने ग्रामिनों के साथ मिलकर काम करना शुरू किया और आज इतने कम समय में और बहुत कम लागत में यह नदी फिर से जिवित हो गई है कितने ही किसानों को इसका फाइदा हो रहा है युद्दे के मैदान से अलग विर्ता का यह उधारन हमारे देश वाच्यों के संकल्ब सरक्ति को दिखाता है और ये भी बताता है कि अगर हम ठान ले तो कुछ भी असंभव नहीं है और तब ही तो मैं कहता हूँ सब का प्रयास मेरे प्यारे देश वाच्यों जब हम प्रकूती का सरक्षन करते हैं तो बडले में प्रकूती हमें भी सरक्षन और सरक्षा देती है इस बात को हम अपने नीजी जिवन में पी अनुभव करते हैं और ऐसा ही एक उधारन तमिलनाडू के लोगों ने व्यापक स्तरपर प्रस्तूत किया है। यह उधारन है तमिलनाडू के तुतुकुडी जिलेगा। हम जानते हैं कि तत्रिय इलाकों में कई बार जमीन के डूबने का खत्रा रहता है। तुतुकुडी में भी कई छोटे आईलेंड और टापू ऐसे थे जिनके समुदर में डूबने का खत्रा बढ़ रहा था। यहां के लोगों ने और विश्यशक ज्यों ने इस प्राकृतिक आपदा का बचाव प्रकृति के जरिये ही खो जा। यह लोग अब इन टापू पर पालमेरा के पैड लगा रहे हैं। अरी दुनिया में नएने रंग भी भरती है। अभी मैं सोशल मीडिया पर देख रहा था मेगालेव में एक फ्राइंग बोड की तश्वीर खुब बाइरल हो रही है। पहली ही नजर यह तश्वीर हमें आकरसित करती हैं। आप में से भी जादाता लोगों ने इसे ऑनलाइन जरूर देखा होगा। हवा में 33 इस नाव को जब हम करीब से देखते हैं तब हमें पता करता है कि यह तो नदी के पानी में चल रही है। नदी का पानी इतना साफ है कि हमें उसकी तलहटी दिखती हैं और नाव हवा में 33 लगने लग जाती हैं। हमारे देश में अनेक राज्य हैं, अनेक शेत्र हैं जहांके लोगों ने अपनी प्रकृतिक वरासत के रंगों को संजो कर रखा है। इन लोगों ने प्रकृति के साथ मिलकर रहने की जीवन शेली आज भी जीवित रखी है। यह हम सब के लिए भी प्रेरणा है। हमारे आसपास जो भी प्राकृतिक सहसादन है, हम उन्हें बचाएं, उन्हें फिर से उनका अस्तली रूप लोटाएं। इसी में हम सब का हीत है, जग का हीत है। मेरे पहरे देशवासियों, सरकार जब योजनाएं बनाती हैं, बजट खर्च करती हैं, समय पर परियोजनाओं को पूरा करती हैं, तो लोगों को लगता है कि वो काम कर रही है। लेकिस सरकार के अनेक कारियों में, विकास के अनेक योजनाओं के बीच, मानवी ये समवेदनाओं से जोड़ी बाते हमेशा एक अलग सुख देती है। सरकार के प्रयासों से, सरकार की योजनाओं से, कैसे कोई जीवन बढ़ला, उस बढ़ले हुए जीवन का अनुभव क्या है, जब ये सुनते हैं, तो हम भी संबेद्नाओं से भर जाते हैं, ये मन को संतोस भी देता है, और उसी योजना को लोगों तक पहुंचाने की प्रेना भी देता है, एक प्रकार से, ये स्वांतह सुकाई तो है, और इसलिए, आज मन की बात में, हमारे साथ, तो ऐसे साथे भी जूड रहे हैं, जो अपने होंसलों से, एक नया जीवन जीत कराए हैं, इन्होंने, अविश्मन भारत योजना की मदद से, अपना इलाज कराया, औ एक नई जिन्दगी की शुरुवात की है, हमारे पहले साथी है, राजेश कुमार प्रजापती, जिने रजैरों की बिमारी हार्ट की समस्या थी, तो आईए, राजेश जी से बात करते हैं, राजेश जी नमस्ते, नमस्ते साथ, नमस्ते, आपकी राजेश जी बिमारी क्या करते होंगे क्या क्या होता था करते हैं राजेश जी और आयू कितनी हैं आपकी इतनी छोटी हैं में आपको हार्ट का ट्रबल हो गया आपके परिवार में भी पिता जी को या किसी माता जी को या इस प्रकार का पहले रहा है कि? नहीं सर, कुछी को नहीं था सर, ये पहला है हमारे साथी हुआ है ये आयूशमान कार्ड बारत सरकार ये कार्ड देती है, गरीबों के लिए एक बहुत बड़ी योजना है तो ये आपको पता कैसे चला? ये तो इतनी बड़ी योजना करीबा जी बहुत इससे बेनिफिट मिलता है, वो इतना खुस है सर। हमने तो हास्पिटल में देगा कि इस कार्ड से कितना लोग को सॉलिट मिलती है, जब डाक्टर से कहता कार्ड मेरे पास है सर, तो डाक्टर जिए ठीक हो कार्ड लेका तो राजेश जी आपको अभी संतोस है तब यह ठीक है जी सर आपका बहुत बहुत धन्वास सा और आपके उमर में इतनी लंबे हो कि हमेशा सत्ता में ही रहे हमारे परवार के लोग भी आपसे इतना खुश हैं हम क्या कहें आपसे राजेश जी आप मुझे सत्ता में रहने के शुपकामना मत दीजिए मैं आज भी सत्ता में नहीं हूँ और भविश में भी सत्ता में जाना नहीं चाहता हूँ मैं जिर्फ सेवा में रहना चाहता हूँ मेरे लिए ये पद, ये प्रधान मंत्री, ये सारी चीजे, ये सत्ता के लिए है ही नहीं भाई, सेवा के लिए है, सेवा ही तो चाहिए हम लोगों को और क्या, देखे गरीबों के लिए, ये आयुश्मान भारत योजना, ये अपने आप में, ये सर बहुत बढ़िया चीजे ह लेकिन देखिए, राजजे जी आप हमारे काम कीजिए, करेंगे? ये बिल्कुल करेंगे सर्थ देखे होता क्या है कि लोगों को इसका पता नहीं होता है, आप एक जिम्मेवारी निभाईए, ऐसे जितने गरीब परिवार है आपके आसपास, उनको अपनी ये कैसे आपको लाब हुआ, कैसे मदद मिली, ये बताईए, बिल्कुल बताएगे सर्थ और उनको कहिए कि वे भी ऐसा कार्ड बनवा ले हैं, ताकि परिवार में पता नहीं कब क्या मुसिबत आ जाएं, और आज गरीब दवाई के कारण परिशान रहे, ये तो ठीक नहीं है, अब पैसों के कारण वो दवाई न ले ये बिमारी का उपाई न करें, तो ये भी राजेश जी मेरे एक अच्छे साथी बनके, जितने गरीबों को आप ये आईश्मान भारत योजना के समझ में समझा सकते हैं, वैसे बिमार लोगों के मदद कर सकते हैं, देखिए आपको भी संतोस होगा, और मुझे बहुत खुशी होगी, कि चलिए बे एक राजेश जी क तबियत तो ठीक हुई, लेकिन राजेश जीने सेंक्रों लोगों की तबियत ठीक करवा दी, ये आईश्मान भारत योजना ये गरीबों के लिए हैं, मद्यमबर के लिए हैं, सामान्ने परिवारों के लिए हैं, तो गर गर इस बात को पहुँचाएंगे आप, बिरकुल प बहुत लोगा है, पारी सुदा हैं, उनको मताई, काड होगा तो फिरी में हो जाएगा, चलिए राजेश जी, आप अपने आपको स्वस्त रखिए, थोड़ी शरीर की चिंता करिए, बच्चों की चिंता किजिए, और बहुत प्रजेती जी मेरी बहुत चुब कामना है आप को, साथियों, हमने राजेश जी की बाते सुनी, आईए, अब हमारे साथ सुख देवी जी जूड रही है, गुटनों की समस्या ने उन्हें बहुत परिशान कर दिया था, आईए, हम सुख देवी जी से पहले उनके दुख की बात सुनते हैं, और फिर सुख कैसे आया, वो स सुख देवी जी नमस्ते, आप कहां से बोल रही हैं, कहां पड़ता है ये, मत्रा में, फिर तो सुख देवी जी, आपको नमस्ते भी कहना है, और साथ साथ रादे रादे भी कहना होगा, अच्छा, हमें सुना कि आपको तकलिप हुई थी, आपका कोई ऑपरेशन हुआ, ज चालीस साल, चालीस साल, और सुख देव नाम, और सुख देवी को बीमारी हो गई, बीमारी तो मुझे 15-16 साल दे लग गई, अरे बापरे, इतनी छोटी है ये, घुटने आपके खराब हो गए, वो गटिया भाई बोनते हैं, जोड़ों में, दर्दते कहां घुटना तो सुख देव जी, आपरेशन का विचार कैसा आया, उसके पैसों का क्या परबंद किया, कैसे बनाए इस तब, मैंने वो आस्मान कार्ड से अलाज करवाया है, तो आपको आईश्मान कार्ड मिल गया था, और आईश्मान कार्ड से गरीबों को मुफत में उपचार होता है अच्छा डॉक्टर ने पहले अगर कार्ड ना होता तो कितना घर्चा बताते थे? दाई लाग रुपे, तीन लाग रुपे, छे साथ सान से परी हूं खाट में, जे कहती थी ये बगवान मुझे ले लेकर, मुझे नहीं जीना. छे साथ साल से खाट में थी बापरे बाप? अहां. बुलकुल उठा बैठा नहीं जाते बच्चे बैठाते लेकर, तो अभी आपका गुटना पहले से अच्छा हुआ है? तब तो बच्चों को भी आनन दाता होगा? बच्चे न को बहुत भी परेशान ही होती थी. मा परेशान है तो बच्चा भी परेशान है? देखे हमारे जीवन में सबसे बड़ा सुख हमारा स्वास्ती ही होता है ये सुखी जीवन सबको मिले यही आईश्मान भारत की भावना है चलिए सुख देवी जी मेरी आपको बहुत बहुत सुख कामना है फिर से एक बार आपको रादे रादे मेरे प्यारे देश्वासियों, युवाओं से सम्रुद हर देश में तीन चीजे बहुत माइने रखती है और वही तो कभी-कभी युवा की सच्ची पहचान बन जाती है पहली चीज है आइडियाज और इनोवेशन, दूसरी है जोखिम लेने का जज़बा और तीसरी है केंड डू स्पिरिट यानि किसी भी काम को पुरा करने की जिद चाहे परिस्तित्या कितनी भी विप्रिक्यों न हो जब ये तीनों चीजें आपस में मिलती हैं तो अभूत पूर्व प्रणाम मिलते हैं, चमतकार हो जाते हैं आजकल हम चारों तरप सुनते हैं यूनिकॉन शब्द खूब चर्चा में है, आप सबने इसके बार में सुना होगा, यूनिकॉन एक ऐसा स्टार्ट अप होता है, जिसका वैल्यूएशन कम से कम, एक बिलियन डॉलर होता है, याने करीब करीब साथ हजार करोड रुपे से ज़्यादा, साथियों, साल 2015 तक देश में बमुश्किल 9 या 10 यूनिकॉन हुआ करते थे, आपको ये जानकर बेहत खुशी होगी, कि अब यूनिकॉन की दुनिया में भी भारत तेज उडान भर रहा है, एक रिपोर्ट के मुताबिक, इसी साल एक बड़ा बड़लावाया है, सिर्फ 10 महिनों में ही भारत में हर 10 दिन में एक यूनिकॉन बना है, ये इसलिए भी बड़ी बात है, क्योंकि हमारे यूवाओं ने ये सफलता कोरोना महामारी के बीच हासिल की है, आज भारत में सत्तर से अधिक यूनिकॉन हो चुके हैं, याने सत्तर से अधिक स्टार्ट अप ऐसे हैं, जो एक बिलियन से जाधा के वैल्यूएशन को पार कर गए हैं, साथियों, स्टार्ट अप की सफलता के कारण हर किसे का उस पर ध्यान गया है, और जिस प्रकार से, देश से, विदेश से, निवेशों कों से, उसे समर्धन मिल रहा है, शायद कुछ साल पहले उसके कोई कलपना भी नहीं कर सकता था, साथियों, स्टार्ट अप के जर्ये भारतिय युवा, ग्लोबल प्रॉब्लम्स के समाधान में भी अपना योगदान दे रहे हैं, आज हम एक युवा, मयूर पाटिल से बात करेंगे, उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिल कर, पॉलुशन की प्रॉब्लेम का सॉलुशन देने का प्रयास किया है. माइलेज बहुत कम था और एमिशन बहुत जादा था, वो टू-स्टोक मोटरसाइकल था, तो एमिशन कम करने के लिए और उसका माइलेज फोड़ा बढ़ाने के लिए मैंने कोशिस चालू किया था, विच्छ 2011-2012 में, और उसका मैंने करीब-करीब 62 किलोमेटर पर लिटर तक माइलेज बढ़ा दिया था, तो वहां से मुझे ये प्रेरना मिली कि कुछ ऐसा चीज बनाएं, जो मास प्रोड़क्शन कर सकते हैं, तो बाकी बहुत सारे लोगों को उसका फाइदा होगा, तो 2017-18 में हम लोगों ने उसका टेकनोलोजी डेवलप किया, और रिजनल ट् प्रेकनोलोजी जो अपने खोजी है, उसका पेटन्ट वगेरे करवा लिया? हाँ जी पेटन्ट हो गया, ये साल में हमें पेटन्ट गरांट होके आ गया और आगे इसको बढ़ाने का क्या प्लान है, आपका किस प्रकार से कर रहे है, जैसे बसका रिजल्ट आ गया, उसके भी सारे चीज़े बाहर आ गई होगी, तो आगे क्या सोच रहे हैं? सर्थ, स्टार्ट अप इंडिया के अंदर नीतिया योग से अटल न्यू इंडिया चैलेंज जो है, वहाँ से हमें गरांट मिला, और वो गरांट के बेसिस पे हम लोगों ने अभी साक्टरी चालू किया, जहां पे हम एर सिल्टर का मैनुफेक्टरिंग कर सकते हैं तो भारत सरकार के तरब से कितना गरांट मिला आपको? 90 लेक्स 90 लेक्स और उससे आपका काम चल गया? हाँ, अभी तो चालू हो गया है, प्रोसेस में है आप कितने दोस्त मिलकर के कर रहे हैं सर्थ? हम लोग चार लोग हैं सर्थ और चारों पहले साथ में ही पढ़ते थे और उसी में से आपको विचारा है आगे बढ़ने का? हाँ, हाँ, हम कॉलेज में ही थे कॉलेज में हम लोग ने सब सोचा और यह मेरा आइडिया था कि मेरा मोटर साइकल का एक पॉलूशन कम हो जाए और माइलेज बढ़ जाए हाँ, जब पॉलूशन कम करते हैं, माइलेज बढ़ाते हैं तो एवरेज खर्च कितना बचता होगा? सर्, मोटर साइकल के हम लोग ने टेस्ट किया उसका माइलेज होता 25 km पर लीटर वो हम लोग ने बढ़ा दिया 39 km पर लीटर तो करीब-करीब 14 km का फाइदा हुआ और उसमें से 40 प्रतिशत का कार्बन एमिशन कम हो गया और जब बसेस पे किया रिजनल ट्रांसपोर्ट कॉर्परेशन में तो वहाँ पे 10 प्रतिशत fuel efficiency इंक्रीज हुआ और उसमें भी 35-40% एमिशन कम हो गया महीर में जो अच्छा लगा आपसे बात करके और आपके साथ्यों को मेरी तरफ से बताई दीजिए कि कॉलेट लाइफ में खुद की जो समस्या थी उस समस्या का समाधान भी आपने खोजा और अब उस समाधान में से जो रास्ता चुना उसने परियावरण के समस्या को एड्रेस करने के लिए आपने बिड़ा उठाया और ये हमारे देश के युवाओं का ये सामर्ती ही है कि कोई भी बड़ी चुनावती उठा लेते हैं और रास्ते खोज रहे हैं मेरी तरफ से आपको बहुत शुक्तामनाए हैं बहुत बहुत धन्यवाद साथियों कुछ सालों पहले यदि कोई कहता था कि वो बिजनेस करना चाहता है या एक कोई नई कमपनी शुरू करना चाहता है तब परिवार के बड़े बुजुर्ग का जवाब होता था तुम नोकरी क्यों नहीं करना चाहते हैं नोकरी करो ना भाई अरे नोकरी में सिकुरिटी होती हैं, सेलरी होती हैं, जेंजड भी कम होती हैं, लेकिर आज यदी कोई अपनी कमपनी शुरू करना चाहता है, तो उसके आज़ पास के सभी लोग बहुत उत्साइत होते हैं, और इसमें उसका पूरा सपोर्ट भी करते हैं, साथियों, भारत की ग्रोफ स्टोरी का यह टर्निंग पॉइंट है, जहां आब लोग सिर्फ जौब सीकस बनने का सपना नहीं देख रहें, बलकि जौब क्रियेटर्स भी बन रहे हैं, इससे विश्व मंच पर भारत के स्थिती और मजबुत बनेगी, मेरे पैरे देश्वासियों, आज मन की बात में हमने अमरित महोत्सव की बात की, अमरित काल में कैसे हमारे देश्वासी नए नए संकल्पों को पुरा कर रहे हैं, इसकी चर्चा की, और साथ ही दिसम्बर महिने में सेना के शावरिय से जुड़े हुए अउसरों का भी जिक किया, दिसम्बर महिने में ही एक और बड़ा दिन हमारे सामने आता है, जिससे हम प्रेना लेते हैं, ये दिन है, छे दिसम्बर को बाबा साब आम बेड़कर की पुर्ण निति थी, बाबा साब ने अपना पूरा जीवन, देश और समाज के लिए, अपने कर्तवयों के निर के निर्वहन के अपेक्षा करता है, तो आएए, हम भी संकल्प लें कि अमरूत महसों में हम कर्तवयों को पूरी निष्ठा से निभाने का प्रयास करेंगे, ये ही बाबा साहिब के लिए हम्यारी सच्ची स्रधान दिली होगी, साथियों, अब हम दिसम्बर महिने में वर्स की आखरी मन की बात होगी, 2022 में फिर से यात्रा शुरू करेंगे, और मैं हाँ, आप से धेर सारे सुझाओं की अपेक्षा करता ही रहता हूं, करता रहूंगा, आप इस साल को कैसे विदा कर रहे हैं, नए साल में क्या कुछ करने वाले हैं, ये भी जुरूर बताईए और हाँ, ये कभी मत भूलना, कोरोना अभी गया नहीं है, साउधानी बरतना हम सब की जिम्मेवारी है, बहुत बहुत धन्यवाद